अगर आपके बच्चे टेबल सीख रहे हैं अगर ग्रेड टू में हैं या ग्रेड थ्री में हैं तो यह टेक्स्ट बुक आपके सामने हैं यह आपके बच्चों के लिए बहुत ही जादा यूसफुल साबित होने वाली है तो चलिए फिर बिना किसी देरी के समझते हैं कि इस बुक में क्या है बट उसके पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरा चैनल सब्सक्राइ इन बुक्स के नेम्स आप सभी उन बच्चों और उन पेरेंट्स के साथ शेयर करें और एक बात की इन बुक्स के परचेजिंग लिंक मैं नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आप वहाँ से जाकर के इन बुक्स को खरीद सकते हैं इस पर्टिकुलर बुक क की बाइंग लिंक नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है आप वहाँ से जाकर के जरूर खरीदें इस किताब को तो इस बुक का नाम है और अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्लियरली तो यह है फ्रॉम दे वंडर हाउस पॉब्लिकेशन नौ इसमें कितने पेज़ें क्या हैं वो सारी चीज़े बताऊंगी एक एक करके यह मैंने अमजॉन से ओर्डर किया था उसकी प्राइसिंग और सारा डेस्रिप उनके लिए काफी अच्छी एक्टिविटी बुक है तो चलिए फिर बिना किसी देरी के देखते हैं कि इस बुक में और क्या क्या दिया हुआ है तो फर्स्ट पेज कुछ ऐसा दिखता है that is my first time tables and this book belongs to from wonder house obviously उसके बाद मैं आपको एक यहां पे दिखा रही हूँ जैसे यह one की table यहां पे दी हुई है and then skip counting one को भी explain किया हुआ है देखे इलस्टेशन, color of pages and the related skills जो बच्चे को आनी चाहिए next कुछ भी solve करने के लिए वो ब बाद भी देखे पूरी बुक काफी colorful है और इसी तरीके से हम पूरे worksheets के साथ दी गई हुई है और table number 20 तक यह book जो है वो दी गई है उसके बाद भी काफी सारी worksheets हैं जो share की गई है आप देख सकते हैं यहां पे revision purpose के लिए भी काफी सारी इस तरीके की बना करके tables के लिए worksheets, revision के लिए worksheets यहां पे दी गई हैं उसके बाद भी आपके पास बहुत सारे grids हैं, circles हैं, बहुत सारे तरीके हैं जिस तरीके से यह book आपके बच्चों की help करने वाली है, all together अगर मैं pages आपको बता दू तो total इसमें 48 pages हैं और answer की भी जो है अगर कुछ worksheets बच्चों को दिये गया हैं तो answer जो भी है उनका वो भी उस page के end में नीचे में bottom में दिया हुआ है, तो इस तरीके से आपके बच्चे अगर tables पहली बार सीख रहे हैं और उनको भी थोड़ी परिशानी आ रही है या कि आप उनकी learning easy करवाना चाहते हैं, तो definitely आप यह book उनको जरूर से ज introduce करें, this is times tables activity book, मुझे यह book बहुत जादा पसंद आई, generally जो CBC board का portion होता है, syllabus होता है, उसमें grade 2 में हम बच्चों को tables introduce करते हैं, यानि की multiplication सिखाना शुरू करते हैं, वाया skip counting method, तो यह method भी इसमें काफी सारे worksheets में use हुआ हुआ है, आप जरूर इस book को check करें, और अगर आ होनी चाहिए, उमीद करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो useful लगा होगा, इसी तरीके कि और वीडियो में आने वाले दिनों में लेकर के आने वाली हूँ, तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज आप consider करें, सब्सक्राइब करना और उन parents और बच्चों के साथ जरूर शेर करें, उन teachers के साथ भी जरूर शेर करें, जिनके लिए ये activities, ये worksheets काफी useful साबित होंगी दूसरे बच्चों को पढ़ाने के लिए या उनके खुद के बच्चों को पढ़ाने के लिए, मिलती हूँ फिर से next वीडियो में, तब तक अ ना बूले, थैंक यू सो मच, बाई बाई